जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल foji maths academy में। दोस्तों आज का जो वीडियो स्पेशली ये वीडियो SSC GD से रिगार्डिंग, बहुत सारे बच्चे जो बोल रहे हैं अभी तक नोटिफिकेशन भी SSC GD की नहीं आई है, तो दोस्तों 25 मार्च डेट थी, नोटिफिकेशन आ जाएगी। नोटिफिकेशन के लिए आपको ज़्यादा चिंतित नहीं होना है, लेकिन बहुत सारे बच्चे फिजिकल और MEDICAL को लेकर काफ़ी चिंतित नजर आ रहे हैं कि सर इसके फिजिकल में क्या क्या होता है। जो नए बच्चे जुड़े टेंथ क्लास पास, वो बच्चे जो जुड़ने वाले हैं जिनकी एज 18 से 23 साल या 25 साल हो सकती है, 2 साल की छूट मिलने के बाद में, तो उनके काफ़ी क्वेश्चन रहते हैं कि सर इसके फिजिकल क्या क्या होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में SSC GD में फिजिकल और MEDICAL में क्या क्या होता है उसके बारे में आपको पूरी की पूरी जानकारी दूंगा। वीडियो को आप एंड तक देखिए, तसल्ली से देखिए। अगर आपको फिजिकल और MEDICAL में PROBLEM है तो मेरा दूसरा चैनल है commando physical tips, ठीक है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, उस पर मैं MEDICAL और फिजिकल से संबंधित जो टिप्स होती है कि आपको कौन-कौन सी बीमारियां कौन-कौन सी है जिनका आप समाधान कर सकते हो, जिसकी वजह से आपको MEDICAL और फिजिकल में PROBLEM नहीं हो, वो बताता रहता हूँ। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा SSC GD का जो फिजिकल होता है। सबसे पहले आप कईयों जो पुराने बच्चे हैं उन सबको पता है कि SSC GD के फिजिकल में 5 किलोमीटर की रनिंग लड़कों के लिए के लिए टाइम होता है 24 मिनट, लड़कियों के लिए 1600 मीटर की रनिंग 8 मिनट 30 सेकंड का समय होता है। बहुत ही बड़ा टाइम होता है, इसमें आसानी से कर सकते हैं। लेकिन 5 किलोमीटर सुन के जो नए बच्चे जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं, जिनको फिजिकल का जो आज तक कभी दौड़े नहीं है टाइमिंग से, उनको नहीं पता, उनको लगता है 5 किलोमीटर रनिंग कैसे होगी। तो दोस्तों 5 किलोमीटर की जो रनिंग होती है कछुआ रनिंग होती है, यानी नॉर्मल अगर आप एक महीना भी तैयारी कर लोगे फिजिकल की तो 5 किलोमीटर की रनिंग आसानी से कर लेते हो। 1600 मीटर की जो रनिंग होती है वो काफ़ी टफ होती है इसकी बजाय, तो ये रनिंग बिल्कुल ही आसान होती है। तो इसके फिजिकल में जो जो होता है, सबसे पहले लड़कों के लिए 5 किलोमीटर की रनिंग 24 मिनट का समय, लड़कियों के लिए 1600 मीटर की रनिंग 8.5 मिनट का समय बहुत है। अब काफ़ी बच्चे बोलते हैं सर इसमें लॉन्ग जंप क्या होता है, इसमें हाई जंप क्या होता है। तो मैं बता दूं लड़के और लड़के दोनों के लिए लॉन्ग जंप नहीं होता है, ना हाई जंप हाई जंप होता है। इसमें आरपीएफ कांस्टेबल की तरह या दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की तरह या जो सीपीएसआई में होते हैं वो उस प्रकार का कोई भी मापदंड नहीं है। इसके बाद में ना इसमें बीम होती है, यानी कई बच्चों को लगता है कि इसमें बीम यानी पुशअप जो मारना होता है कि वो होता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। उसके बाद में इसमें होता है चेस्ट, यानी चेस्ट जो ओबीसी, एससी और जनरल, इनके लड़कों के लिए इसका चेस्ट होना चाहिए अच्छी 80 से 85, यानी 80 टू 85 फुलाव कम से कम 5 सेमी का होना चाहिए। अगर चेस्ट 1-2 सेमी कम भी है तो कोई बात नहीं, लेकिन फुलाव है वो 5 सेमी का होना चाहिए। लड़कियों के लिए चेस्ट नहीं होता है। एसटी के लिए चेस्ट जो चेस्ट है इसमें कुछ छूट दी गई है। जो छूट क्या है, एसटी के बच्चों के लिए 77 से 82, फुलाव उनका भी 5 सेमी चाहिए। दोस्तों कुछ वैसे इसकी जो नॉर्मल हाइट होती है लड़कों के लिए 170 सेमी, लड़कियों के लिए एक सौ बासठ सेमी होती है। लेकिन कुछ इलाकों में जैसे मणिपुर, मेघालय, इधर लड़कों की हाइट एक सौ बासठ सेमी या एक सौ पैंसठ सेमी, यानी हाइट में छूट दी जाती है। लड़कियों की हाइट में भी कई जगह एक सौ बासठ या कई जगह एक सौ पैंसठ सेमी, मतलब अलग-अलग एरिया वाइज भी इसकी हाइट काउंट होती है, यानी हाइट में छूट दी जाती है, ठीक है। उसके बाद में जो चेस्ट लड़कियों का नहीं होता है, लड़कों का ये चेस्ट हो जाता है। उसके बाद में लड़कों का और लड़कियों दोनों का वेट होता है। कम से कम आप में 45 केजी लड़कों में वेट होना चाहिए और लड़कियों में कम से कम 40 केजी वेट होना चाहिए, चाहे उनकी हाइट कितनी भी हो, यानी कम से कम इतना वेट तो होना ही चाहिए। लड़कों के लिए 45 केजी और लड़कियों के लिए 40 केजी वेट होना अनिवार्य है, चाहे उसकी हाइट कितनी भी क्यों ना हो। इससे ज़्यादा हो सकता है और वेट नहीं होगा, इससे ज़्यादा वेट होगा तो कोई टेंशन नहीं है, लेकिन कम से कम इतना होना चाहिए। और वेट भी हो जाता है हाइट के अनुसार। अब इसके बाद में आती है बात इसकी MEDICAL की। तो दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट बता रहा हूँ जो Army में MEDICAL फिट होते हैं, अनफिट होते हैं और इसके MEDICAL में फिट होते हैं। पहले मैं आपको वो पॉइंट बताता हूँ कौन कौन से वो पॉइंट है। टैटू, Army में MEDICAL अनफिट है, जबकि SSC GD में आपको टैटू भी है तो आप MEDICAL फिट हो जाओगे, भले आपको रीमेडिकल देके आपको उसको मिटा के करना पड़े या बिना मिटाए भी कई ऐसी जगह जैसे यहाँ पर है या शोल्डर पर है तो उनमें MEDICAL पॉइंट भी नहीं मिलता, ठीक है। पहला हो गया टैटू। दूसरा मैरिड, यानी Army में अगर कोई मैरिड है तो वो MEDICAL पास, MEDICAL का मतलब भर्ती देख ही नहीं सकता मैरिड, अनमेरिड चाहिए, लेकिन इसमें मैरिड हो, आपके बच्चे भी हो तो कोई कोई भी टेंशन नहीं है। इसके बाद में नौकनी की जो ज़्यादातर PROBLEM आती है Army की और SSC GD के MEDICAL में नौकनी में बहुत फ़र्क होता है। या उंगली में आपके कोई कट है या आपके शरीर में कहीं पे भी कोई कट है या कोई निशान है, धब्बा है, वो ब्लैक जो लहसुन लहसुन होता है उसका, या और भी कोई आपकी स्किन में PROBLEM है तो उसमें भी आप पास हो जाए। Army में डीएनएस मतलब अगर आपका थोड़ा सा भी PROBLEM हो रही है या हाइड्रोलिक जो नस की PROBLEM होती है उसमें MEDICAL अनफिट होते हैं, लेकिन SSC GD में MEDICAL फिट हो जाते हैं। ये मतलब MEDICAL के मैं अंतर बता रहा हूँ जिनमें Army में अनफिट होते हैं और इसमें फिट हो जाते हैं। अगर कान का ऑपरेशन हो रखा है तो Army में आपको अनफिट कर देंगे, लेकिन SSC GD में आप फिट हो सकते हो। अगर आपकी आँख का ऑपरेशन हो रखा है तो भी आप SSC GD के MEDICAL में फिट हो सकते हो। अब MEDICAL में चेक क्या क्या होता है वो बताता हूँ कि MEDICAL में चेक क्या होता है। सबसे पहले ऊपर से शुरुआत करते हैं। आपकी आइज, आइज में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है कलर विजन। इसमें पॉइंट वाला चेक नहीं करते, वो ऐसे पॉइंट पे पेन चला के जो Army में करते हैं वैसे चेक नहीं करते। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कलर विजन। अब कलर विजन की PROBLEM को दूर कैसे करें, जिन बच्चों की कलर विजन है उनको क्या करना है, कलर विजन की जो बुक आती है उससे प्रैक्टिस करना है, ठीक है, किसी साथ में बैठा है किसी दोस्त से, और धीरे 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 प्रैक्टिस करना है, उसको ऑब्जर्व करना है। दोस्तों आप 2 से 3 या 4 बुक लेके आना, उनसे प्रैक्टिस करना, या ऑनलाइन कई जगह मिल जाएगी उनसे प्रैक्टिस करना, तो आपकी कलर विजन की PROBLEM है वो दूर तो नहीं होगी, लेकिन अगर आपका लक अच्छा होगा उन प्रैक्टिस की हुई बुक में से अगर कोई वहाँ बुक हुई तो आपका लक अच्छा हो सकता है।
दूसरा, आइज़ की जो आपकी सिक्स बाई सिक्स और सिक्स नाइन अगर दोनों है तो भी इसकी आप आइज़ में फिट हो सकते हो, ठीक है। उसके बाद में आते हैं कान। कान में अगर आपका ऑपरेशन भी हो रखा तो भी कोई PROBLEM नहीं है, कान को मशीन से पूरा अच्छे से चेक किया जाता है। अगर कान आपका बहता है बाहर की तरफ जो कुछ कचरा सा आती है गंदा सा, अगर वो PROBLEM है तो उसको आपको ठीक कराना पड़ेगा, भले ही आप ऑपरेशन से करा सकते हो, लेकिन वो चीज़ अगर होगी तो आपको पॉइंट दे दिया जाएगा। उसके बाद में नाक, नाक में अगर आपके डीएनएस भी है तो कोई टेंशन नहीं है, नाक की कोई PROBLEM नहीं है, नाक इसमें ज़्यादा चेक नहीं होता। मुंह, मुंह में आपके कोई बत्तीस दांत हो, इकतीस दांत हो या ऊपर नीचे दांत हो, उससे कोई मतलब नहीं है, कोई मुंह में बीमारी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आपके और कितने भी दांत हो, आपका मुंह चार उंगली जितना खुले या तीन उंगली जितना खुले, उससे कोई PROBLEM नहीं है, बस मुंह उतना खुल जाना चाहिए ताकि डॉक्टर चेक कर पाए, ठीक है। तो ये हो गया चेहरे में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है चेक। उसके बाद में शरीर में आते हैं, नीचे हाथ में आर्म है। अगर आर्म साइड आप Army में आपको सबको पता थोड़ा सा भी इधर उधर कोई भी ऐसा एंगल बनता है आपके शरीर का तो PROBLEM हो जाएगी, लेकिन इसके MEDICAL में नहीं होती है। उसके बाद में हाथ में बैंड देखिए, बिल्कुल भी खम होगा अगर Army में थोड़ा सा भी तो आपको पॉइंट दे देंगे, लेकिन इसमें अगर आपका थोड़ा बहुत भी अगर एक सेमी दो सेमी की भी जगह अगर मिल जाएगी, एक उंगली जितनी भी, तो भी आपको पॉइंट नहीं मिलेगा दोस्तों। उंगलियों में अगर आपकी कोई भी उंगली पे कट फट कुछ भी है तो भी आप MEDICAL फिट हो सकते हो। ये चेक जरूर होती है, मतलब वो काम करनी चाहिए उसके अंदर की हड्डी, ठीक है। उसके बाद में आपका सामने का चेस्ट का एक्सरा होता है, पीठ का एक्सरा होता है, आपका यूरिन चेक होता है, यूरिन के यूरिन चेक होगा आपका, ब्लड चेक होगा, उसमें कोई भी बीमारी नहीं होनी चाहिए। अगर उसमें कोई बीमारी हुई यूरिन और ब्लड में तो आपको PROBLEM हो सकती है। ज़्यादातर जो लड़कियों की PROBLEM होती है ब्लड में होती है, क्योंकि उनके शरीर में हीमोग्लोबिन यानी आयरन की कमी होती है, तो ब्लड में लड़कियों को काफ़ी PROBLEM होती है। जो पॉइंट ज़्यादातर लड़कियों को मिलते हैं वो ब्लड की वजह से मिलते हैं, हीमोग्लोबिन की कमी की वजह से। तो लड़कियों को गाजर वाजर ये जो आयरन वाली चीज़ें ये ज़्यादा खाते रहने चाहिए जब MEDICAL देने जाए। उसके बाद में प्राइवेट पार्ट्स चेक होते हैं। प्राइवेट पार्ट्स में आगे में आपके मतलब वर्सन और पेनिस, इसमें पेनिस में जो hole proper not properly hole, इसका पॉइंट नहीं दिया जाता है। यानी जो आपके पेनिस, पेनिस में आगे जो होल होता है, Army में अगर वो होल आपका ऊपर नीचे हुआ तो पॉइंट मिल जाएगा और आप अनफिट हो जाओगे। लेकिन SSC GD में ऐसा नहीं है, आपका होल किधर भी हो उससे कोई मतलब नहीं है दोस्तों। वो कोई बीमारी नहीं है, लेकिन हाँ वो Army के रूल के अकॉर्डिंग वो सही जगह ही चाहिए, ठीक है। उसके बाद में आपके वर्षण मतलब दो ही होने चाहिए, छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए, वो तो SSC GD और Army दोनों में बराबर होता है। उसके बाद में आपकी होती है प्राइवेट पार्ट्स में हिप्स, मतलब पीछे से चेक होता है तब, तो उसमें आपको पाइल्स की PROBLEM नहीं होती। जिन बच्चों की पाइल्स की PROBLEM होती है उनके एक वाइट वाइट सा सर्कल मिल जाता है। SSC GD के दौरान, Army के दौरान अगर वो पकड़ी जाती है या पाइल्स पाई जाती है तो उसको सीधा घर भेज देते हैं, लेकिन SSC GD में आपको मौका मिलता है और उस PROBLEM को ठीक भी किया जा सकता है। पाइल्स वाले बच्चे, कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनको पाइल्स होती है और वो ठीक हो जाती है, या बवासीर भी होती है वो ठीक हो जाती है। उसके बाद में आपके घुटनों के जो खम है वो देखा जाता है, यहाँ पे नोकने की PROBLEM नहीं है, तो SSC GD में ये भी PROBLEM में भी आपको काफ़ी सहूलियत मिल जाती है। फिर पैरों की उंगलियाँ, इस प्रकार से पूरा का पूरा MEDICAL होता है। अब कैसे कैसे होता है इसका एक मैं वीडियो पूरा आपको लाइव प्रैक्टिकल बना के बता दूंगा, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो आर SSC GD के MEDICAL और PHYSICAL के थे। जय हिंद, जय भारत।